जी वेलकम है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ahamad Technology पे। आज की वीडियो उन बच्चों के लिए है जो free O LEVEL और ट्रिपल सी एग्ज़ाम के लिए वेट कर रहे थे ऑफिशियल डेट का। तो ऑफिशियल डेट तो तीन चार दिन पहले ही आ गई थी, लेकिन वीडियो बनाने का टाइम नहीं था। लेकिन मैंने आपको बता दिया था कि ऑफिशियल जो डेट है फॉर्म की वो आ चुकी है। आपको फॉर्म कहाँ से फिल करना है, कैसे फिल करना है वो आपको बताऊंगा मैं। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको Eligibility क्या रहेगी और आपको किस तरीके से कोचिंग मिलेगी, आपको कितनी फ़ीस institute को देनी होगी। वैसे तो ये फ्री होता है, free O LEVEL और ट्रिपल सी, लेकिन जो नैलेट की जो फ़ीस, एग्ज़ाम फ़ीस होती है वो आपको देनी होती है। आपको सिर्फ कोचिंग फ्री मिलती है institute के द्वारा, यानी आपको institute को कोचिंग का एक भी पैसा पे नहीं करना। सिर्फ आपको नैलेट की फ़ीस जो institute आपसे लेगा एग्ज़ाम के टाइम पे, सिर्फ वो आपको देनी है। ये स्कीम सिर्फ ओबीसी वाले बच्चों के लिए है, यानी पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग द्वारा जो भी बच्चे इसमें आते हैं इस कैटेगरी से, ओबीसी कैटेगरी से, और सिर्फ उत्तर प्रदेश से होने चाहिए। अगर आप किसी और स्टेट से हैं और ओबीसी से हैं तो भी आप इस फॉर्म को फिल नहीं कर पाएंगे। Eligibility सिर्फ ये है कि ओबीसी से होना चाहिए बच्चा और वो जो है यूपी से होना चाहिए। उस डॉक्यूमेंट आपको बता चुका था, इसके लिए Aadhar Card आपके पास होना चाहिए, 10th और 12th की marksheet होनी चाहिए। 10th और 12th में जितने भी नंबर आपके होंगे दोनों को जोड़ के जितना परसेंटेज बनेगा उसी हिसाब से मेरिट लगती है, जिसके सबसे ज़्यादा नंबर होंगे उसी को लिया जाता है। Income Certificate होना चाहिए जिसमें आपके फादर साहब की 1 लाख से ज़्यादा इनकम नहीं होनी चाहिए और ये जो है 3 साल से पुराना नहीं होना चाहिए। Cast Certificate होना चाहिए आपके पास ओबीसी का, जाति प्रमाण पत्र जिसे कहते हैं, और एक मूल निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए, Domicile Certificate जिसे कहते हैं। ये डॉक्यूमेंट आपके पास होंगे तभी आप अप्लाई कर पाएंगे और तीन, तीन साल से पुराने नहीं होने चाहिए ये तीनों डॉक्यूमेंट, ठीक है। Free O LEVEL के लिए अप्लाई करो चाहे और, और ट्रिपल सी के लिए अप्लाई करो, दोनों के लिए यही डॉक्यूमेंट चाहिए और प्रोसेस भी यही है फॉर्म फिल करने का, जैसा O LEVEL का ऐसे ही आपका ट्रिपल सी का भी होता है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि ऑफिशियल डेट जो आई है उसमें किस तरीके से डेट है, यानी कब से कब एग्ज़ाम आपको रजिस्ट्रेशन करना है, आपके पढ़ाई कब शुरू होगी, कब से आपको सेंटर पे जाना है, ये सब चीज़ें हम देखते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कम्प्यूटर प्रशिक्षण योजना अंतर्गत वित्तीय वर्ष 2024-25 हेतु प्रशिक्षण कार्यक्रम की समय सारणी, इसको आपको ध्यान से देखना है। जो आपका पहला नंबर है नैलेट से O LEVEL कम्प्यूटर प्रशिक्षण एवं ट्रिपल सी कोर्स जो होता है, इसके लिए मान्यता प्राप्त संस्थाओं आवेदन की अंतिम तिथि तक संस्था की मान्यता वैलिड होनी चाहिए। जो भी, यानी ये institute के लिए है, जो पहला पॉइंट है ये सिर्फ institute के लिए है, ये बच्चों के लिए नहीं है। इसको पढ़ सकते हैं आप भी। वैसे ये सिर्फ institute के लिए है, यानी जो भी institute इसको, इस कोर्स को करवाना चाहते हैं, इसके लिए अपना institute रजिस्टर्ड करवाना चाहते हैं, वो अप्लाई कर सकते हैं 8/6/2024 से 21/6/2024 तक, यानी सारा काम उनको करना होगा। यहाँ पर देखिए पढ़िए, इस लिंक पे जाके उनको जो भी रजिस्ट्रेशन है वो करना होगा। जैसे बच्चा करता है ऐसे institute वालों को भी करना होता है। आपको दिखा दूंगा मैं कहाँ से वो करते हैं, ठीक है। दूसरे पॉइंट में ये है कि संस्था द्वारा भरे गए ऑनलाइन आवेदन में, यानी संस्था यानी institute द्वारा भरे गए ऑनलाइन आवेदन में अंकित सूचनाओं का जिला पिछड़ा वर्ग कल्याण अधिकारी द्वारा अभिलेख्य भौतिक सत्यापन किया जाना, यानी उनकी वेरिफिकेशन होगी, जो भी उन्होंने डॉक्यूमेंट वगैरह लगाए हैं institute के, वो सब चीज़ ऑनलाइन अपलोड करते हुए आवेदन को अपने अभिमत सहित डिजिटल हस्ताक्षर से स्थापित किया जाना। ये दस छः दो हज़ार चौबीस से दिनांक बाईस छः दो हज़ार चौबीस तक काम होगा। तीसरा पॉइंट में निदेशालय स्तर पर गठित राज्य स्तरीय समिति द्वारा जनपद स्तर पर प्रशिक्षण हेतु संस्थाओं का चयन करना। कौन कौन से institute फिर चयन होंगे उसके लिए जो है दिनांक दस सात दो हज़ार चौबीस यानी दस तारीख सातवां महीना दो हज़ार चौबीस में ये जो है काम हो जाएगा। उसके बाद फोर्थ पॉइंट में क्या लिखा हुआ है, परीक्षार्थियों द्वारा O LEVEL कम्प्यूटर प्रशिक्षण और ट्रिपल सी प्रशिक्षण हेतु ऑनलाइन आवेदन और यानी रजिस्ट्रेशन की जो ऑनलाइन की डेट है वो, और शैक्षणिक व अन्य अभिलेखों को अपलोड करना, जैसे जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र, ये आपको अपलोड करने होंगे, आपके पास होने चाहिए ये डॉक्यूमेंट, ठीक है। अपलोड किया जाना तथा आवेदन की प्रतिलिपि डाउनलोड कर समस्त अभिलेखों सहित निर्धारित तिथि तक जिला पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग अधिकारी कार्यालय में हार्ड कॉपी जमा किया जाना। ये दिनांक ग्यारह सात से शुरू हो जाएगा और दिनांक पाँच आठ दो हज़ार चौबीस तक, यानी इनके हिसाब से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे। अभी हम चल के देखते हैं कि वहाँ पर हुए हैं या नहीं हुए हैं। तो इन्होंने ये कहा है कि अगर जो भी बच्चा इसमें एडमिशन लेना चाहता है, रजिस्ट्रेशन करना चाहता है, वो रजिस्ट्रेशन करेगा ग्यारह सात से वो पाँच आठ दो हज़ार चौबीस तक, ठीक है, वो रजिस्ट्रेशन कर सकता है इसमें अपना। और उसके लिए जो है ग्यारह सात दो हज़ार चौबीस से पाँच आठ दो हज़ार चौबीस तक, यानी पाँच आठ दो हज़ार चौबीस लास्ट डेट रहेगी इसके लिए। जैसे आप रजिस्ट्रेशन करते हो अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने के बाद जो है आपको जो भी रजिस्ट्रेशन के बाद आपको प्रिंट आउट मिला है, पूरा रजिस्ट्रेशन करने के बाद वो रजिस्ट्रेशन का प्रिंट आउट और उसके बाद आपको सारे डॉक्यूमेंट जो मैंने आपको दिखाए थे अभी, Aadhar Card, जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र, 10th 12th की marksheet और जो आपको डोमिसाइल यानी मूल निवास प्रमाण पत्र, ये सारे डॉक्यूमेंट अटैच करने के बाद आपको अपने डिस्ट्रिक्ट में जो विकास भवन होता है, ठीक है, कलेक्ट्रेट जिसे बोलते हैं, वहाँ पे जाना है। और उसमें एक डिपार्टमेंट होता है जिसको बोलते हैं ओबीसी डिपार्टमेंट, ठीक है, उसमें जाके आपको हार्ड कॉपी जमा करानी होगी रजिस्ट्रेशन करने के बाद। आप ऐसे ही चले जाएंगे वहाँ पर सारे डॉक्यूमेंट लेके, आपने रजिस्ट्रेशन किया नहीं तो भी सही नहीं है, और आपने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर लिया और डॉक्यूमेंट वहाँ पर जमा नहीं कराए तो भी सही नहीं है। यानी वहाँ पहले आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन की जो डेट आपको बता चुका हूँ मैं, दस छः दो हज़ार चौबीस से और यहाँ पर लिखा हुआ है ग्यारह सात दो हज़ार चौबीस से, सॉरी ग्यारह सात दो हज़ार चौबीस से पाँच आठ दो हज़ार चौबीस तक ये आपको काम कर लेना है। पहले ऑनलाइन Registration करना है, उसके बाद सारे डॉक्यूमेंट अटैच करके और प्रिंट आउट जो निकला है रजिस्ट्रेशन का वो अपने विकास भवन में जाके जहाँ पर ओबीसी डिपार्टमेंट होता है वहाँ पर जमा करा देना है। पाँचवें पॉइंट में ये लिखा हुआ है कि जिला पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग अधिकारी द्वारा ऑनलाइन प्राप्त आवेदन पत्रों, यानी जो उनको ऑनलाइन Registration के द्वारा बच्चों का जो रिकॉर्ड मिला है वो, और प्रिंट आउट और जो उन्होंने हार्ड कॉपी प्राप्त की है वो, उसकी वो वेरिफिकेशन करेंगे, ठीक है। ऑनलाइन सत्यापन एवं उनकी जांच करना, ये सब जो का ये पाँचवें पॉइंट में जो काम है ये ओबीसी डिपार्टमेंट वालों का है, वो करेंगे इसको। यानी बच्चे की वेरिफिकेशन करेंगे कि जो रजिस्ट्रेशन किया है ऑनलाइन बच्चे ने, क्या वो सारी जानकारी सही है, डॉक्यूमेंट से मैच करती हैं, और जो हार्ड कॉपी आपने जमा की है वो, ये सब चीज़ें जो है चेक करने करेंगे वो बारह आठ दो हज़ार चौबीस तक, ठीक है जी। इसमें साफ साफ लिखा हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, जिला पिछड़ा वर्ग कल्याण अधिकारी द्वारा ऑनलाइन प्राप्त आवेदन पत्रों एवं अभिलेखों का प्रिंट प्राप्त करना, आय जाति प्रमाण पत्र व अन्य शैक्षणिक यानी टेंथ और ट्वेल्थ की जो marksheet है वो ऑनलाइन सत्यापन करना, उसका ऑनलाइन जांच होगी आपकी marksheet की, कोई फर्जीवाड़ा ना करे। बहुत से बच्चे क्या करते हैं, फर्जी marksheet बनवा लेते हैं इस योजना का लाभ उठाने के लिए कि हम भी एडमिशन ले लेंगे, तो इसलिए फर्जी ना करे कोई अपलोड, ना कोई जाति अपलोड करे फर्जी, ना आए, ना कोई कोई अदर डॉक्यूमेंट कोई फर्जी अपलोड करने की कोशिश ना करे। अगर पकड़े जाओगे तो कार्रवाई होगी सख्त, ठीक है, क्योंकि योगी सरकार है, आप जानते हैं। ऑनलाइन सत्यापन करना एवं उनकी जांच करना, प्रशिक्षण हेतु पात्र जो भी प्रशिक्षण के लिए एलिजिबल है candidate, उनको सत्यापित कर लोक करना और अपात्र त्रुटिपूर्ण आवेदनों को निरस्त करना, जो भी गलत पाए जाएंगे उनको निरस्त किया जाएगा। निदेशालय द्वारा संस्थावार पाठ्यक्रम पाठ्यक्रमवार आवंटित लक्ष्य के, आप ये सब नीचे बात लिखी हुई है, इसको आप पढ़ सकते हैं। बाकी की जो आपके लिए इंपॉर्टेंट थी वो आपको बता चुका हूँ मैं, ठीक है। उसके बाद देखिए ये आपको हो गया सिक्स नंबर पॉइंट में, चयनित अभ्यर्थियों का संबंधित संस्था द्वारा संस्था में प्रवेश लेते हुए प्रशिक्षार्थियों का नेलेट में रजिस्ट्रेशन करना, यानी आपका Registration भी होगा नेलेट में, जिसकी पाँच सौ रुपये फीस आपको देनी पड़ेगी। वो नेलेट की फ़ीस है, नेलेट की सारी फीस आपको देनी होगी। नेलेट में आपका रजिस्ट्रेशन किया जाएगा तेरह आठ दो हज़ार चौबीस से दिनांक बीस आठ दो हज़ार चौबीस तक ये काम होगा। क्या काम होगा बता चुका हूँ। रज यानी जो भी candidate सिलेक्ट हुए हैं इसके लिए उनका रजिस्ट्रेशन करेंगे institute वाले, संस्था करती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, जब आप institute में जाओ आपको institute से कॉल आएगी, जैसे आप मेरिट लिस्ट आएगी, मेरिट लिस्ट में आपका नाम होगा तो institute से आपको कॉल आएगी, जो भी institute आपने सिलेक्ट किया होगा रजिस्ट्रेशन के टाइम पे, कि आपका नाम आया है लिस्ट में, इस कोर्स में, इस स्कीम में, क्या आप ये कोर्स करना चाहते हैं। कोर्स कौन सा जो आपने सिलेक्ट किया होगा। आप अगर आपने O LEVEL सिलेक्ट किया होगा तो O LEVEL के लिए बोलेंगे, ट्रिपल सी कर किया होगा तो ट्रिपल सी के लिए बोलेंगे। अगर नाम आ जाता है तो कॉल करके आपसे पूछा जाएगा कि आप इस कोर्स को करने के लिए तैयार हैं, रेडी हैं। अगर आप कहोगे रेडी हैं तो आपको डॉक्यूमेंट लेके वहाँ पर भी बुलाया जाएगा institute पे, वहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन होगा और आपको एक प्रिंट आउट मिलेगा नेलेट के रजिस्ट्रेशन का, जिसकी पाँच सौ रुपये फ़ीस आपको देनी होती है, ठीक है।
नेलेट में रजिस्ट्रेशन करना तथा प्रवेश लेने वाले प्रशिक्षार्थियों का परीक्षार्थियों के सापेक्ष प्रतिसूची प्रतीक्षा सूची से पोर्टल पर अलॉटमेंट करते हुए प्रवेश दिलाना तथा सूचना ऑनलाइन लॉगिन पर अपडेट किया जाना तथा छात्रों का आधार उपस्थिति हेतु प्रक्रिया पूर्ण किया जाना। ये काम तेरह आठ दो हज़ार चौबीस से बीस आठ दो हज़ार चौबीस तक होगा। और सातवें पॉइंट में प्रदेश स्तर पर यानी पूरे यूपी में चयनित प्रशिक्षणार्थियों का संस्थाओं द्वारा प्रशिक्षण एक साथ प्रारंभ कराया जाना इक्कीस आठ दो हज़ार चौबीस से प्रशिक्षण प्रारंभ, यानी जो कोचिंग है आपकी वो इक्कीस आठ से शुरू हो जाएगी, ठीक है। जुलाई अगस्त, इक्कीस अगस्त से आपकी कोचिंग शुरू हो जाएगी। आपको institute में कंटिन्यू जाना होगा और जो बच्चे नहीं जाते हैं उनको जो है अटेंडेंस लगती है ऑनलाइन, इसमें नहीं जाओगे तो आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाएगा, आपके जगह किसी और बच्चे को आपकी सीट मिल जाएगी, ठीक है। वंदना वर्मा निदेशक हैं, पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग द्वारा उत्तर प्रदेश लखनऊ, यहाँ पर मोहर लगी हुई है। तो ये तो डेट है जो आपको पता होनी चाहिए, सारी डेट कब से कब तक क्या होना है। ऑनलाइन Registration कहाँ से करना है वो आपको बता देता हूँ मैं। ये यूपी गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ से आपको ऑनलाइन Registration करना है। रजिस्ट्रेशन की स्टार्टिंग डेट क्या है आपको बता चुका हूँ मैं, ग्यारह सात दो हज़ार चौबीस से, यानी ग्यारह जुलाई दो हज़ार चौबीस से पाँच आठ दो हज़ार चौबीस तक, पाँच अगस्त दो हज़ार चौबीस तक आपके ऑनलाइन Registration प्लस जो आपने रजिस्ट्रेशन के बाद प्रिंट आउट प्राप्त किया है उसके साथ आपको अपने डॉक्यूमेंट अटैच करने ओबीसी डिपार्टमेंट में जमा कराना है। ये आपको काम कब से कब तक करना है, ग्यारह सात दो हज़ार चौबीस से और आपको पाँच आठ दो हज़ार चौबीस तक कर लेना है। डेट आपको दिखा दी मैंने, ठीक है। उसके बाद रजिस्ट्रेशन के लिए इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, इसको आप कॉपी करके अपने पास रखेंगे। जब रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे इसी लिंक पे क्लिक करके आप इस पेज पर आ जाएंगे और यहाँ से आपको आकर रजिस्ट्रेशन करना होगा। अभी रजिस्ट्रेशन क्लोज है, स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन क्लोज और स्टूडेंट लॉगिन भी क्लोज है, यानी रजिस्ट्रेशन के बाद आपको आईडी पासवर्ड मिलेगा, उससे लॉगिन कर सकते हैं। ये भी क्लोज है क्योंकि ये ग्यारह सात दो हज़ार चौबीस को खुलेगा, ग्यारह जुलाई को खुलेगा और पाँच अगस्त तक खुला रहेगा। अभी सिर्फ और सिर्फ institute के रजिस्ट्रेशन खुले हुए हैं, यानी जो भी institute इसके लिए, इस योजना के लिए अपने institute को रजिस्टर्ड कराना चाहता है वो सिर्फ अभी अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा बच्चा रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाएगा। रजिस्ट्रेशन आपको इसी वेबसाइट से आके करना होगा, free O LEVEL और ट्रिपल सी कोई से भी कोर्स के लिए, ठीक है। अगर आपको और कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, उसका रिप्लाई वहाँ पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। डॉक्यूमेंट आपने रेडी करवा लीजिए, आय जाति मूल निवास प्रमाण पत्र अपने बनवा लीजिए। किसी भी डॉक्यूमेंट में नाम में, डेट ऑफ बर्थ में, फादर नेम में कोई गलती नहीं होनी चाहिए। और सिर्फ ओबीसी वाले बच्चे इसका फ़ायदा उठा सकते हैं और सिर्फ यूपी से होने चाहिए। आप यूपी में सिर्फ ओबीसी वाले, एससी एसटी ओबीसी जनरल किसी भी कैटेगरी का हो कोई फॉर्म नहीं भर पाएगा। और इस वेबसाइट से आपको और भी फ़ायदा हो जाएगा। यहाँ पर अगर आप देखते हैं online marriage grant scheme, scholarship के बारे में, कंप्यूटर, अगर ये जो योजना है free O level computer course की और ट्रिपल सी की, इसके बारे में पढ़ सकते हैं यहाँ पर आके आप, ठीक है। ऑनलाइन कंप्यूटर ट्रेनिंग स्कीम, तो इस वेबसाइट से आके आप देख सकते हैं जो भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए। यहाँ पर इधर साइड में नोटिफिकेशन का जो ये है इसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा। डायरेक्शन फॉर institute, ठीक है, और डेट क्या है, timeline, direction for student, सब कुछ आपको इसमें Government Order यानी स्टूडेंट के लिए कौन कौन से रूल होंगे वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ से आके सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें अपने दोस्तों के साथ और लाइक कर दें, और चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए। बहुत मेहनत लगती है ये वीडियो बनाने में और आप तक पहुँचाने में, ठीक है। तो आपका लाइक तो बनता ही है और चैनल को सब्सक्राइब भी आप कर लीजिए। आपको कोई भी अगर डाउट हो, पूछना हो तो मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, eight five zero five eight four eight nine six eight, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, उस पर आप मैसेज करके पूछ सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।